Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, football के rules, measurements, cup, trophy and अंतर्राष्ट्रीय संगठन से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पर सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, वो भी बिल्कुल फ्री में दोस्तों। एंड हंड्रेड से ज़्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर एमसीक्यू क्वेश्चन के भी हैं एंड चैप्टर वाइज प्रैक्टिस भी कराया गया है और डेली बेसिस पे आपके प्रैक्टिस भी कराया जा रहा है। तो बने रहिए मेरे चैनल पे बेहतरीन तैयारी के लिए। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों, क्वेश्चन है, football में खेलों को प्रारंभ करने के लिए कम से कम कितने खिलाड़ी होने चाहिए? तो कम से कम सात खिलाड़ी होना चाहिए गेम प्रारंभ करने के लिए। वैसे पूछेगा कि एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं, तो ग्यारह खिलाड़ी होते हैं खेलने वाले मैदान में। नेक्स्ट है दोस्तों, football में खिलाड़ी का स्थानापन्न कब किया जा सकता है, यानी कि सब्स्टिट्यूट, ठीक है, कब किया जा सकता है? तो खेल रुकने पर तथा अर्धमार्ग रेखा से निर्णता के संकेत प्राप्त करने के पश्चात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी टीम पर गोल हो जाने के पश्चात खेल कहाँ से शुरू होता होगा? तो किसी टीम पर गोल हो जाने पर खेल क्रीड़ा क्षेत्र के मध्य से क्षेत्र शुरू होगा, जो मध्य में गोला होता है वहां से। नेक्स्ट है, football में खेलते समय नब्बे मिनट पूरे होने पर कुछ अतिरिक्त समय दिया जाता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? इंजरी टाइम कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहायक निर्णेता यानी असिस्टेंट रेफरी जो होता है उसके अधीन इनमें से कौन सा कर्तव्य या संकेत नहीं आता है? ऑप्शन है खिलाड़ी का ऑफ साइड, स्थानापन्न, कोण पदाघात, मैच की समाप्ति। तो दोस्तों, जो असिस्टेंट रेफरी होता है, सहायक रेफरी, वह खिलाड़ी का ऑफ साइड कर सकता है, स्थानापन्न कर दे सकता है एंड कोण पदाघात कर सकता है, बट मैच की समाप्ति नहीं कर सकता, वो मेन रेफरी ही करेगा। नेक्स्ट है, खेल का प्रारंभ इनमें से किसके द्वारा किया जाता है? किक ऑफ के द्वारा, ठीक है। Football खेल का आरंभ किसके द्वारा किया जाता है? किक ऑफ के द्वारा, ये ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, football में किक ऑफ के समय विपक्षी खिलाड़ी कम से कम कितनी दूरी पर खड़ा रहता है? तो जब किक ऑफ किया जाता है तो विपक्षी खिलाड़ी दस गज की दूरी पर खड़ा रहता है। नेक्स्ट है, यदि किक ऑफ के समय खिलाड़ी बॉल को स्पर्श करता है तो वह बॉल को दोबारा तब तक स्पर्श नहीं करेगा जब तक कि, कब तक नहीं स्पर्श करेगा? जब तक कि दूसरे खिलाड़ी को के स्पर्श करने तक, यानी जब तक वो दूसरा खिलाड़ी स्पर्श न कर ले तब तक वो खिलाड़ी स्पर्श नहीं करेगा। नेक्स्ट है, football में गोल हो जाने की स्थिति पर खेल को कौन सी टीम शुरू करेगी?
तो जिस टीम पर गोल हुआ है वही टीम शुरू करेगी। नेक्स्ट है football के ब्लैक पर्ल कौन है? तो football के ब्लैक ब्लैक पर्ल बोला जाता है पहले को। किसको बोला जाता है? पहले को। नेक्स्ट ओलंपिक में प्रथम football महिला रेफरी का क्या नाम है? तो दोस्तों सोनिया डेनोन कोर्ट कनाडा की थी football की प्रथम महिला रेफरी। नेक्स्ट है football का चंद्रशेखरन नायर स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो यह आपका त्रिवेंद्रम में स्थित है। नेक्स्ट है football में कॉर्नर किक कब दिया जाता है दोस्तों? जब अपने खिलाड़ी से बॉल टच होकर अपने गोल लाइन से ही बॉल बाहर जाए तो वहां पे कॉर्नर किक दिया जाता है। ठीक है, यानी अपने ही खिलाड़ी से बॉल टच हो जाए और फिर वह अपने गोल लाइन से बॉल बाहर जा चला जाए तो उसमें कॉर्नर किक दिया जाता है। नेक्स्ट है football में अपने ही पेनाल्टी क्षेत्र में बॉल पकड़ लेने पर कौन सा किक रेफरी द्वारा दिया जाएगा? तो वहां पे पेनाल्टी किक दिया जाएगा। क्या दिया जाएगा? पेनाल्टी किक। जब पेनाल्टी एरिया में यानी अपने ही पेनाल्टी एरिया में बॉल पकड़ लिया जाए किसी खिलाड़ी के द्वारा तो उसमें रेफरी जो है पेनाल्टी किक देगा। नेक्स्ट है दोस्तों football में विरोधी टीम को डायरेक्ट किक कब नहीं दी जाती है? ऑप्शन है विरोधी को धक्का देने पर, विरोधी को स्लाइड मारने पर, विरोधी को मारने पर, किसी खिलाड़ी के अपने आप चोट लग जाने पर। तो किस समय नहीं दिया जाएगा डायरेक्ट किक? तो दोस्तों यहाँ पे विरोधी को, किसी खिलाड़ी को अपने आप चोट लग जाने पर डायरेक्ट किक नहीं दिया जाएगा और इसके अलावा धक्का देने पर, विरोधी को स्लाइड मारने पर, विरोधी को मारने पर आपका डायरेक्ट किक दिया जाएगा। जैसे football मैच में अप्रत्यक्ष किक कब दी जाती है? तो बॉल हाथ से छूने पर, समय नष्ट करने पर, धक्का देने पर, विरोधी को जानबूझकर पकड़ लेने पर। तो कब अप्रत्यक्ष किक दी जाती है दोस्तों? अप्रत्यक्ष किक समय नष्ट करने पर दिया जाता है। नेक्स्ट 2014 में football विश्व कप कहाँ आयोजित हुआ था दोस्तों? तो 2014 में आयोजित हुआ था ब्राजील में। कहाँ पे हुआ था? ब्राजील में। और 2018 में कहाँ हुआ था? रसिया में। और 2022 में कहाँ होगा, हो रहा है दोस्तों? दोहा कतर में। ये सब ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है football में सहायक निर्णेताओं की संख्या कितनी होती है? तो दो होती है दोस्तों, एक मुख्य रेफरी होता है, दो सहायक होते हैं, तो इसके आधार पर दो सहायक निर्णेता होते हैं। नेक्स्ट है गोल रक्षक बॉल को कितने समय तक अपने हाथों में रख सकता है? तो जो गोलकीपर होता है छह सेकंड के सेकंड तक ही अपने बॉल को अपने हाथों में रख सकता है। नेक्स्ट है खिलाड़ी ऑफ साइड का अपराधी होगा कब? यदि कॉर्नर किक लेते समय, यदि वह क्रीड़ा क्षेत्र के अपने अर्धक में है तब, कि थ्रो इन, कि बॉल प्राप्त करने पर खिलाड़ी के सामने केवल एक विरोधी खिलाड़ी हो। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा कि बॉल प्राप्त करते करने पर खिलाड़ी के सामने केवल एक विरोधी खिलाड़ी हो तो वहां पे ऑफ साइड दिया जाता है।
देखिए, यदि football विपक्षी खिलाड़ी से लगकर साइड लाइन से बाहर जाती है तो निर्णेता क्या निर्णय देगा? थ्रो इन। क्या देगा? थ्रो इन। यहाँ पे आपको थ्रो इन और कॉर्नर किक दोनों में अंतर समझना है। जैसा कि जब अपने ही खिलाड़ी से बॉल टच होकर अपने गोल लाइन से ही बाहर चला जाए तो वहां पे कॉर्नर किक दिया जाएगा, और यदि football विपक्षी खिलाड़ी से लगकर साइड लाइन से बाहर जाती है तो वहां पे थ्रो इन दिया जाएगा। क्या दिया जाएगा? थ्रो इन दिया जाएगा। ठीक है, अपने खिलाड़ी से टच होकर अपने गोल लाइन से बाहर जाए तो कॉर्नर किक, और विपक्षी खिलाड़ी से लगकर साइड लाइन से बाहर जाए तो थ्रो इन दिया जाएगा। नेक्स्ट है, football में केवल दो रंग के कार्ड का प्रयोग किया जाता है जो निम्न है। कौन कौन से दोस्तों? लाल और पीला। football में लाल और पीला कार्ड का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, football में चेतावनी के लिए किस रंग के कार्ड का प्रयोग किया जाता है? तो चेतावनी के लिए यहाँ पे पीला कार्ड का प्रयोग किया जाता है, जैसा कि अन्य खेलों में हरे कार्ड का प्रयोग होता है। नेक्स्ट है, football में यदि एक खिलाड़ी को दो बार पीला कार्ड दिखाया जाता है तो वह किस रंग में परिवर्तित हो जाता है? अपने आप किस रंग में बदल जाता है? तो लाल में। ठीक है, लाल में। नेक्स्ट है, चैंपियन लीग किसके मध्य होता है? तो यह होता है दोस्तों प्रोफेशनल क्लब के मध्य। नेक्स्ट है, विश्व कप football के बाद होने वाली दूसरी सबसे बड़ी प्रतियोगिता कौन सी है? यह है आपका यूरोपियन football चैंपियनशिप। क्या है? European football championship. Next है दोस्तों, फीफा वर्ल्ड कप का पहला विजेता कौन सा देश है? तो फीफा वर्ल्ड कप का पहला विजेता है उरुग्वे। जैसा कि फीफा वर्ल्ड कप की शुरुआत तीस, उन्नीस सौ तीस में उरुग्वे की राजधानी मोंटेवीडियो में शुरू हुआ और इसका पहला विजेता भी था आपका उरुग्वे, यानी तेरह जुलाई दो उन्नीस सौ तीस से फीफा वर्ल्ड कप शुरुआत हुआ है। दो हज़ार अठारह में रसिया में, दो हज़ार बाईस में दोहा कतर में हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि यूरोपियन कप का संचालन कौन करता है? तो यूईएफए करता है। नेक्स्ट है, एक खिलाड़ी football खेल में शरीर का कौन सा भाग मैच के दौरान प्रयोग नहीं कर सकता है? तो आर्म एंड हैंड का प्रयोग नहीं कर सकता। नेक्स्ट है, football में सीधे गोल किक से गोल किया जा सकता है? तो हाँ दोस्तों, सीधे गोल किक से गोल किया जा सकता है। नेक्स्ट है, थ्रो इन खेल को पुनः शुरू करने की एक प्रकार की प्रणाली है, अतः थ्रो इन से गोल किया जा सकता है क्या? नहीं दोस्तों, थ्रो इन जो है वह बॉल को मैदान में लाने का एक तरीका है, यानी पुनः शुरू करने का एक तरीका है। और थ्रो इन से गोल नहीं किया जा सकता, एक ध्यान में रखिएगा, गोल किक से किया जा सकता है लेकिन थ्रो इन से नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट है, थ्रो इन के समय निम्न में से क्या सही नहीं है? ऑप्शन है उसका मुंह क्रीड़ा क्षेत्र की ओर रहेगा, ये तो सही है। नेक्स्ट ऑप्शन है वह बॉल को फिर से सिर से ऊपर से संक्रमित करेगा, यह भी सही है। सी है वह दोनों हाथों का प्रयोग करेगा, यह भी सही है। डी है वह एक हाथ का प्रयोग करेगा, ये ऑप्शन आपका गलत है। नेक्स्ट है थ्रो इन करते समय विपक्षी दल का खिलाड़ी कम से कम कितनी दूरी पर खड़ा रहेगा? तो थ्रो इन करते समय दोस्तों दो मीटर की दूरी पर विपक्षी खिलाड़ी खड़ा रहेगा। नेक्स्ट है थ्रो इन करते समय इनमें से क्या मान्य नहीं होगा? तो थ्रो इन करते समय क्या मान्य नहीं होगा दोस्तों? जैसा कि मैंने पिछले इसी में पिछले क्वेश्चन में बताया कि थ्रो इन में हम गोल नहीं कर सकते, तो यहाँ पे क्या मान्य नहीं हो सकता? डायरेक्ट गोल, डायरेक्ट गोल नहीं कर सकते, ये मान्य नहीं होगा। नेक्स्ट है यदि कॉर्नर किक के द्वारा बॉल गोल पोस्ट में चली जाती है तो रेफरी का क्या निर्णय होगा? तो कॉर्नर किक मार रहा है और गेंद कहाँ चली जाती है? गोल पोस्ट में, तो रेफरी क्या निर्णय देगा? हम्म, गोल, उसको गोल मान लिया जाएगा, उसको गोल मान लिया गया। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, और डेली बेसिस से बने रहिए क्योंकि केवीएस की ही वैकेंसी आ गई है, यूपी टीजीटी का आपने तो भरा ही है, एलटी ग्रेड की भी आने वाली है और अन्य राज्यों की तैयारी के लिए भी मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए दोस्तों, मैं डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। एंड फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।